Hello everyone, welcome to our channel Intensive Study. Today our topic is divisibility test. Divisibility test के वीडियोस को ही कंटिन्यू कर रहे हैं। डिविजिबिलिटी यानी भाग देना, ठीक है, भाग करना। तो क्या छः से कोई नंबर भाग होगा या नहीं होगा, ये हम कैसे पता करें? देखिए, number divisible by two and three both is divisible by six. वो नंबर जो दो और तीन दोनों से डिवाइड हो जाए वो सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। देखिए, अगर हमें छोटे नंबर्स दिए हुए हैं, हमें नंबर दिया हुआ है एटीन, तो ये तो हम बता सकते हैं कि सिक्स से डिविजिबल है। कैसे? सिक्स थ्री ज़ा एटीन होता है, तो हमें ये पता है कि ये सिक्स के टेबल में आता है एटीन, तो ये सिक्स से डिवाइड हो जाएगा। लेकिन जब हमें ऐसे कुछ नंबर्स दे दिए जाते हैं, बड़े-बड़े नंबर्स, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं ये सिक्स से डिवाइड होगा या नहीं। फिर हम सारे नंबर्स को बैठ के सिक्स से डिवाइड करते हैं, तो इस तरीके से हमारी कैलकुलेशन फास्ट नहीं हो सकती। तो इसलिए हमें क्या करना है, कुछ ट्रिक्स को यूज़ करना है। जैसे मैंने आपको बताया कि जो नंबर टू और थ्री दोनों से डिवाइड हो जाए वो सिक्स से भी डिवाइड हो जाता है। अब टू से डिवाइड हो या नहीं हो ये कैसे पता चलेगा? मैंने अपने पिछले वीडियोस में बताया है, आप उसे ज़रूर देखें। एक बार हम इसमें इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं। अगर हमें पता करना है कि कोई डिजिट टू से डिवाइड होगा या नहीं होगा, तो उसके वंस प्लेस पे देखना है, यानी उसके इकाई के स्थान पे। वंस प्लेस ये होता है, ये इकाई स्थान पे देखना है। अगर वहाँ पे two four six eight zero इनमें से कोई डिजिट है, ये सारे जो डिजिट्स हैं ये टू के टेबल में वंस प्लेस पे आते हैं, तो अगर इनमें से कोई डिजिट है तो वो टू से डिवाइड होगा। थ्री से डिवाइड हो, हम ये कैसे पता करें? जो सम ऑफ द डिजिट्स है, यानी ये सारे डिजिट्स को ऐड करो, five plus three eight, eight plus three eleven and eleven plus four fifteen. तो क्या फिफ्टीन थ्री से डिविजिबल है? यस है, क्योंकि जो फिफ्टीन है वो थ्री के टेबल में आता है, तो वो थ्री से भी डिविजिबल है। तो वो नंबर जो टू और थ्री, टू और थ्री दोनों से डिवाइड हो जाए वो सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। जैसे लेट्स चेक, देखिए इसके वंस प्लेस पे है फाइव, क्या जिसके वंस प्लेस पे फाइव आता है क्या वो टू से डिवाइड होता है? नहीं, टू फोर सिक्स एट zero इनमें से कोई डिजिट होनी चाहिए। इसके वंस प्लेस पे फाइव है तो ये टू से डिवाइड तो हो ही नहीं सकता। और कंडीशन क्या है कि टू और थ्री दोनों से डिवाइड होना चाहिए तभी सिक्स से डिवाइड होगा। जब ये टू से डिवाइड नहीं हो रहा तो भले ही थ्री से डिवाइड हो रहा हो, भले ही इसका सम फिफ्टीन है, इसको जब हमने ऐड किया तो फिफ्टीन आया, मगर क्या कंडीशन है कि टू और थ्री दोनों से डिवाइड होना चाहिए। दोनों से तो हो नहीं रहा, टू से तो नहीं हो रहा, तो इसलिए ये सिक्स से नहीं होगा। Got it? To और थ्री दोनों से ही वो डिजिट डिवाइड होनी चाहिए, एक से नहीं, दोनों से। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए सबसे पहले इसका वंस प्लेस चेक करेंगे क्योंकि हमें देखना है कि ये टू से डिवाइड होगा या नहीं होगा। टू फोर सिक्स एट zero, देखिए इकाई के स्थान पर इनमें से कुछ होना चाहिए। क्या है इनमें से कुछ? हाँ, यहाँ पर ज़ीरो है और जिसके एंड में ज़ीरो आता है वो टू से डिवाइड हो जाता है। अब देखते हैं ये थ्री से डिवाइड होगा या नहीं होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके डिजिट्स को ऐड करेंगे। टू प्लस वन कितना होता है? थ्री।
थ्री प्लस नाइन ट्वेल्व और ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन और फिफ्टीन प्लस सिक्स ट्वेंटी वन। तो क्या ट्वेंटी वन थ्री से डिविजिबल है? यस, थ्री के टेबल में सेवन पे ट्वेंटी वन आता है तो ये थ्री से भी डिविजिबल है। तो अब क्योंकि हमने पता कर लिया कि ये टू से भी डिविजिबल है, थ्री से भी डिविजिबल है, तो नेचुरली ये सिक्स से भी डिविजिबल है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए हर जगह ये ट्रिक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा है सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड तो सिक्स से डिविजिबल है ही, सिक्स वन ज़ा सिक्स। अगर मैं सिक्स को इस तरीके से सिक्स थाउजेंड को सिक्स से डिवाइड करूं, सिक्स वन ज़ा सिक्स और ये सिक्स और तीन ज़ीरो पीछे लगा दीजिए, बस ये डिवाइड हो गया। यानी सिक्स के टेबल में थाउजेंड पे सिक्स थाउजेंड आता है, या फिर थाउजेंड के टेबल में सिक्स पे सिक्स थाउजेंड आता है, तो ये डिविजिबल है। तो हर जगह ये ट्रिक्स लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमें बहुत ही ईजिली पता लग गया कि ये सिक्स से डिविजिबल है बिना टू और थ्री का फाइंड आउट किए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, देखिए इसके यूनिट प्लेस पे ज़ीरो है, जिसके यूनिट प्लेस पे ज़ीरो होता है वो टू से डिवाइड हो जाता है। अब देखते हैं ये थ्री से डिवाइड होगा या नहीं होगा, तो हम इन डिजिट्स को ऐड करेंगे। सेवन प्लस फाइव कितना होता है? ट्वेल्व। ट्वेल्व प्लस एट कितना होता है? ट्वेंटी। ट्वेंटी प्लस थ्री कितना होता है? Twenty three. Twenty three plus four कितना होता है? Twenty seven. क्या थ्री के टेबल में ट्वेंटी सेवन आता है? यस आता है, यानी ये थ्री से भी डिविजिबल है। और जो टू और थ्री दोनों से डिविजिबल हो वो सिक्स से भी नेचुरली डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, इसके यूनिट प्लेस पे है थ्री। क्या जिसके यूनिट प्लेस पे थ्री होता है वो टू से डिविजिबल होता है? नहीं, तो ये टू से डिविजिबल नहीं है। क्योंकि ये टू से डिविजिबल नहीं है इसलिए ये सिक्स से भी डिविजिबल नहीं होगा, क्योंकि कंडीशन क्या है कि टू और थ्री, टू एंड थ्री बोथ, दोनों नंबर से डिवाइड होना चाहिए तभी सिक्स से डिवाइड होगा। तो हमने देख लिया कि टू से तो डिवाइड नहीं हो रहा है, तो इसलिए ये सिक्स से भी डिवाइड नहीं होगा। टू और थ्री दोनों नंबर से डिवाइड होना चाहिए। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया, ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.